नमस्कार दोस्तों, मैं विजय आप सभी का अपने YouTube channel Garima IAS में स्वागत करता हूं। आज 3 जनवरी 2018 है और दिन की बात करें तो आज बुधवार है। फ्रेंड्स, आज आप लोग को भारतीय संविधान का वीडियो जो था हमें प्रोवाइड करना था आप लोगों के लिए। आप लोग को हम बताए हुए थे कि उसमें हम लोग को मौलिक कर्तव्य पढ़ना है। आप लोग भारतीय संविधान वाले प्लेलिस्ट को जाकर के ओपन कीजिएगा, उसमें आप लोग को मौलिक कर्तव्य जो है मिल जाएगा, क्योंकि हम इसको जो है आप लोगों को बता ही चुके हैं कि पहले ही हम जो है इसको आपको इसका वीडियो जो है डाल चुके थे, ठीक। और यहीं से हम शुरू शुरू ही किए थे, शुरू के दौर में मूल कर्तव्य से जो जो है हम शुरू किए थे, लेकिन फिर सोचे कि आप लोगों के सामने जो है तमाम तरह की मुश्किलें खड़े होंगी, समझ में थोड़ा थोड़ा बहुत जो है न आने की भी संभावनाएं बनी रहती है, खास करके जो कि शुरुआत शुरू किए हुए हैं हाल ही में, जो मन बनाए हुए हैं, मतलब शुरुआती दौर में है, एक तरीके से कहें कि वे अभी नए नए इस फील्ड में आए हुए हैं सिविल सेवा के दृष्टिकोण दृष्टिकोण से आपको तैयारी करने के लिए, मतलब किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है, इन सारी चीज़ों से संबंधित उनकी जो है शुरुआती दौर होता है। तो इसलिए हम शुरू से ही सारी चीज़ जो है बोले कि आप लोगों के लिए जो है हम मुहैया कराएंगे। और फ्रेंड्स, नागरिकों के मूल कर्तव्य जो है आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि यह संविधान के भाग चार के क में वर्णित है। हम लोग भाग चार तक देख चुके हैं, ठीक। यह जो है अनुच्छेद इक्यावन के क में वर्णित है, ठीक। तो जरा एक क्रम में थोड़ा सुन लीजिए, ऐसे उस वीडियो को देखिएगा, उसमें हम काफ़ी विस्तार पूर्वक जो है बताए हुए हैं। यहाँ पर हम आप लोगों को एक आज बात करेंगे सकारात्मक सोच से संबंधित, जो कि हम सारे विद्यार्थी जो सिविल सेवा के एस्पिरेंट्स हैं, जो कि उनकी आपको महत्वाकांक्षा रखे हुए हैं, उनको तैयारी कर रहे हैं और उसको क्रैक करने की जो है अपनी अंदर सोच बनाए हुए हैं, ललक रखे हैं कि उसको करना है और किसी हर हाल में जो है करना ही है। तो हम उसके बारे में सकारात्मक सोच के बारे में बात करेंगे, लेकिन आप लोग जो है एक सीरीज में हम जो है एक एक लय में एक धारा में जो है हम थोड़ा मूल कर्तव्य जो है उसको बोल देना चाहते हैं, ठीक। फ्रेंड्स, हम जब आप लोग को मौलिक अधिकार पढ़ा रहे थे, मौलिक अधिकार जब देख रहे थे, उस समय हमने काफ़ी अच्छी तरीके से एक एक चीज़ को देखा था, ठीक। लेकिन हम आप लोगों से यही आग्रह करना चाहेंगे कि आप लोग अधिकार की मांग कीजिएगा, इतना जरूर रखिएगा कि अधिकार आपका कहीं पे भी उसका अतिक्रमण ना हो, कोई आपका हनन ना करे, आपके अधिकार के साथ कोई खिलवाड़ ना हो, उसका दुरुपयोग ना हो, इतना तो जरूर है। लेकिन इसके साथ आप लोग जरूर इतना ध्यान रखिएगा, मैं सारे सिविल सेवा के एस्पिरेंट से बोलना चाहूँगा, कि वे मूल कर्तव्य को हर हाल में पालन करें, हर हाल में मूल कर्तव्य का पालन करें, हर हाल में। अगर आप सिविल सेवा की तैयारी कर रहे हैं और आपकी सोच में अगर बसा हुआ है तो मैं बोलता हूँ कि जो चीज़ें साक्षात्कार में पूछी जाती हैं, जो चीज़ें साक्षात्कार में रूबरू जिन प्रश्नों से अभ्यर्थी होते हैं, वे आपको कहीं ना कहीं हम बोलते हैं, हमको लगता है कि अगर मूल कर्तव्य, अगर मूल कर्तव्य को की आपको महत्व को समझते हैं, उसके एक एक आदर्श आदर्श जो लिए हुए हैं, एक एक शब्द, उसके महत्व को समझ समझते हैं, उसके गरिमा को समझते हैं, तो हमें लगता है कि आपको कोई दिक्कतें नहीं आएंगी आपको साक्षात्कार इंटरव्यू फेस करने में। ठीक, इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं आपको अनुच्छेद इक्यावन क में है, उसको क ख ग घ करके जो है ट तक है। ठीक, इसको हम लोग ग्यारह जो है आपको मूल कर्तव्य है। आइए हम देख लेते हैं। देखिए क्या कहा गया है कि भारत के प्रत्येक नागरिकों का यह कर्तव्य होगा कि क में कहा गया है कि संविधान का पालन करे। देखिए मैं एक बात बोल देना चाहता हूं कि यह अगर आप सिविल सेवा की तैयारी कर रहे हैं तभी हम आपको बोलना चाहूँगा, और यह किसी दबाव में नहीं, यह तो हमारे अंदर भावना ही होनी चाहिए, क्योंकि हम भारत के नागरिक हैं, तो ये हमारे अंदर जो है इस प्रकार की भावना होनी चाहिए। उसके विरुद्ध में थोड़ा सा भी कहीं पे भी जो है आपको कपट नहीं आनी चाहिए, उसके गरिमा को लेकर के, उसके आदर्श को लेकर के, उसके शब्दों को लेकर के। ठीक, तो संविधान का पालन करें और उसके आदर्शों, आदर्श जितने भी शब्द हैं उसमें आप लोग संविधान में, जैसे कि हम लोग आपको प्रस्तावना पढ़ रहे थे उसमें देखे थे विभिन्न चीज़ों को, ठीक, तो उनके संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करें। ठीक, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर हमेशा हमेशा करना चाहिए, कहीं पे भी आप उसको आदर करें। तिरंगे के जो झंडे होते हैं उनके कहीं पे भी अगर फेंके मिले सड़क पे, ऐसे तो उनको सम्मानपूर्वक उनको उठाइए, और एक तरीके से बोलें कि अगर कोई भी अगर पन्ना पेज कहीं पे भी सड़क पे दिखता है तो उसको भी जरूर उठाइए, लेकिन यहाँ पे हम बात कर रहे हैं मूल कर्तव्य को, तो राष्ट्रगान का आदर करें। ठीक, ख में है स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले ऊंच आदर्शों को जो है अपने हृदय में संजोए रखें और उसका पालन करें। मतलब स्वतंत्रता प्राप्ति तो हमको इतनी आसानी से मिली नहीं, इसके पीछे जो है कड़ी आंदोलन चली, कड़ा संघर्ष चला, हमारे पूर्वजों ने किए, हमारे अपनों ने किए, कितनी लाखों कुर्बानियां दी गई, लाखों जाने गई, तब जाके जो है हम लोग को यह विरासत की देन है कि हम लोग आज खुली भारत, स्वतंत्र भारत में सांसें ले रहे हैं, और ये काफ़ी अच्छी बातें हैं और इसको आप लोग ज़रूर ध्यान में रखिएगा। और ग में है भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे और उसे अक्षुण्ण बनाए रखे, देश की रक्षा करे और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करे, भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करे। भ्रातृत्व मतलब भाईचारे का और धर्म, सभी धर्म होना चाहिए, धर्म और भाषा और प्रदेश या वर्ग पर आधारित सभी भेदभाव से परे हो। ऐसी प्रथाओं का त्याग करें जो महिलाओं के सम्मान के विरुद्ध हो। ऐसी प्रथाओं के आप लोग जो है हमेशा विरोध कीजिए जो महिलाओं को सम्मान के विरुद्ध हो, महिलाओं के सम्मान के जो है विरोध करता हो, उनका अतिक्रमण करता हो, ठीक, उनके सम्मान को चोट पहुंचाता हो, तो उसका विरोध जरूर कीजिएगा, ठीक। हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा के महत्व को समझें और उसका परिरक्षण करें। प्राकृतिक पर्यावरण की, जिसके अंतर्गत वन आते हैं, झील आते हैं, नदी, वन जीव को रक्षा करें और उसे जो है आप लोग संवर्धन करें, उसकी पदोन्नति, उनके जाति को बढ़ाने का प्रयास करें, ठीक। तथा प्राणी मात्र के प्रति दया भाव रखें, वैज्ञानिक दृष्टिकोण रखें, मानववाद ज्ञानार्जन का सुधार करें और हमेशा जो है कुछ सीखने की ललक रखें, ऐसी भावना का जो है विकास करें। सार्वजनिक संपत्ति जहाँ पे भी हो उसको सुरक्षित रखने का प्रयास करें, हिंसा से दूर रहें। व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में जो है उत्कर्ष अर्थात बुलंदी की ऊंचाइयों को छूने का प्रयास करें, जिससे कि राष्ट्र भी निरंतर बढ़ते हुए ऊपर की ओर जो है जाते हुए वो भी नई ऊंचाई को जो है प्राप्त कर ले, ठीक। यदि माता या पिता या उनके संरक्षक माता पिता नहीं है तो उनके संरक्षक जो उनको पाल पोष रहे हैं, उनका पालन पोषण जो कर रहे हैं, छः वर्ष से चौदह वर्ष तक के जो आयु के बच्चे हैं उनके यथा स्थिति मतलब उस समय की स्थिति में आपको बालक का या प्रतिपाल्य का शिक्षा के अवसर जो है प्रदान करें। बालक के, बालक को जो है क्या करे, प्रतिपाल्य के संरक्षक बालक या जो भी बच्चा है उनके आप लोग जो है शिक्षा के अवसर प्रदान करें, छः से चौदह साल के जो भी बच्चे हैं। हम ये सारी चीज़ें आपको मूल कर्तव्य में जो है बता चुके हैं, आप लोग प्लेलिस्ट में देखिएगा बहुत अच्छी तरीके से। तो फ्रेंड्स, हम आज बात करेंगे सकारात्मक सोच कि सकारात्मक सोच कितना महत्वपूर्ण है, खासकर प्रत्येक मानव जाति के लिए, पूरे मानव समुदाय के लिए, ठीक। ये किसी ऐसे व्यक्ति के लिए नहीं है, ऐसे आपको आप मनुष्य के लिए नहीं है जो कि केवल आपको स्टूडेंट हैं, विद्यार्थी लाइफ में आपको जी रहे हैं, या कोई वैज्ञानिक है, या कोई महात्मा है, या कोई पंडित है, कोई विद्वान है, ऐसा कुछ नहीं होनी चाहिए। हम तो कहते हैं कि हम, हमें कुछ नहीं बनना चाहिए, हमको सबसे पहले अपने देश में है तो सबसे पहले एक आदर्श नागरिक बनना चाहिए। तो वो आदर्श नागरिक कैसे बनेंगे? आदर्श नागरिक बनने के लिए कुछ तो पैमाने होने चाहिए ना। तो आदर्श नागरिक बनने के लिए सबसे पहले राष्ट्र के बारे में सोचता हो, मतलब एक छोटे से सिकुड़न न हो उसके सोच में, उसके विचार में, उसके बोलने में, उसके कुछ कहने में, कुछ अभिव्यक्त करने में, ठीक। तो इन सारी चीज़ों से जो है हमेशा राष्ट्र के बारे में सोचे, समाज के बारे में सोचे, वे जो है एक सर्किल के अंदर, एक परिधि के अंदर सिकुड़ करके न रहे, ऐसा जो है हमेशा प्रयास करते रहिए, हम यही कहेंगे। और सकारात्मक सोच की बात करें तो सकारात्मक सोच आपको हर चीज़ें जो है आपको दिला सकती है।
सकारात्मक सोच जो है आपको हर चीज़ें दिला सकती है। मान लीजिए आपका कोई दोस्त है, ठीक, वह हमेशा जो है आपको निगेटिव ही बात करता है, नकारात्मक ही बात करता है, हर चीज़ में उसको नकारात्मक देखने की आदत सी पड़ गई है। आपको जो है हर चीज़ों में सकारात्मक चीज़ें देखने की आदत सी पड़ गई है। देखिए, जब हम किसी भी काम को करते हैं बचपन से लेकर के धीरे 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 बढ़ते बड़े होते हैं और अपने समाज में तो हम लोग लगे ही रहते हैं किसी न किसी काम में, तो हम लोग किस चीज़ को ऑब्जर्व करते हैं यह मायने रखता है। हर चीज़ को ऑब्जर्व करेंगे और आप जिस चीज़ को ऑब्जर्व करेंगे समाज उसी तरह जो है आपको दिखने लगेगा। मतलब अच्छाइयाँ बुराइयाँ समाज में घुली मिली है, ठीक, सेम उसी प्रकार आपको जिस प्रकार से जो है आपको चीनी में अगर आप लोग शुगर मिला दीजिए, आपको चीनी में पानी, सॉरी हम बोल रहे हैं पानी में आप लोग चीनी मिला दीजिए तो देखिएगा कि उसमें दिखाई नहीं देता है, उसी में विलीन हो जाता है। तो उसी प्रकार जो है आप यहाँ पे भी अगर देखा जाए तो यहाँ पे अच्छाई बुराइयाँ सारी चीज़ें हैं। अब डिपेंड करता है शुरू के दौर में तो आपके हर मनुष्य के, हर लोगों के, हर बच्चे के माता पिता ही होते हैं उसके कर्णधार, उसके रचनाकार, उसके रचयिता, ठीक, वो किस तरफ जाता है उसके मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से, शारीरिक रूप से तो उसके आहार पे निर्भर करता है, लेकिन मानसिक जो रूप है, रूप होता है, मानसिक पोषक तत्व कहाँ से प्राप्त करे, तो ये माता पिता से जो है बच्चे प्राप्त करते हैं मानसिक पोषक तत्व। मस्तिष्क के विकास के लिए भी है जो पोषक तत्व की आवश्यकता पड़ती है। तो देखिए कि उसको पोषक तत्व में मिल क्या रहा है, क्या उसको कोई अवसादग्रस्त चीज़ें मिल रही हैं, क्या उसको मादक पदार्थ जैसी चीज़ें मिल रही हैं। जब मादक पदार्थ जैसी कोई चीज़ें अगर मस्तिष्क में जाता है तो जरूर लड़का जो है नशीला बनेगा। यहाँ पर हम मादक पदार्थ कहने का मतलब किसी शराब या किसी हानिकारक आपको नशे वाली चीज़ की बात नहीं कर रहे हैं। मस्तिष्क के लिए बुरी सोच भी उस मादक पदार्थ के जैसे ही है जैसे कि शराब। जिस प्रकार से एक मनुष्य के शरीर को खोखला कर देता है एक शराब, उसी प्रकार से मनुष्य के दिमाग को भी खोखला कर देता है ये बुराइयां। तो हम यही बोलना चाहेंगे कि आप लोग सकारात्मक दृष्टिकोण रखिए। अगर आप लोग सोचिएगा हर चीज़ों में जो है बुराई निकालना, तो हर चीज़ में निकाली जा सकती है, बशर्ते आप किस चीज़ को आप फॉलो कर रहे हैं। शुरू से अगर आपको पॉजिटिव चीज़ों चीज़ों को देखने की आदत सी लग गई है, हर चीज़ में आप लोग पॉजिटिव देख रहे हैं, सकारात्मक चीज़ें, तो आपकी आदत बन जाएगी, नेचर बन जाएगा। शुरू से आप कीजिए। मतलब ऐसा भी कहा जाता है कि अगर आप कोई भी काम को, किसी भी काम को अगर 20 दिन लगातार करते हैं तो आपके ज़िंदगी का वह हिस्सा बन जाता है, अटूट हिस्सा बन जाता है, कभी अलग नहीं हो पाता, ठीक, वो टूट नहीं पाता, आपसे अलग होकर रह नहीं रह ही नहीं सकता है, ठीक, वो आपकी आदत सी बन जाती है। तो यही हम बोलना चाहेंगे कि सकारात्मक दृष्टिकोण रखिए। जिस प्रकार से अगर हम मान लें कि हमारे स्वच्छता अभियान 2014 में शुरू हुआ, 2 अक्टूबर आपको 2014 में आपको स्वच्छ भारत अभियान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उसको शुभारंभ किए थे और उसमें उन्होंने ये बोले हुए थे कि 2019 में जो है महात्मा गांधी की डेढ़ सौवीं जयंती मनाई जाएगी और उस समय हम लोग अपने महात्मा गांधी को याद करते हुए उनकी स्मृति में महात्मा गांधी को जो है अपने स्वच्छ भारत देंगे।
2019 तक हम अपने महात्मा गांधी को स्वच्छ भारत के रूप में सौंप देंगे। तो क्या ये सोचने वाली बात नहीं है कि सच में हम महात्मा गांधी को आप लोग को सौंप देंगे? देखिए, यहाँ पर महात्मा गांधी कहने का मतलब केवल महात्मा गांधी ही नहीं, यहाँ पर महात्मा गांधी कहने का मतलब यहाँ पर बोध होता है संपूर्ण देश का, संपूर्ण राष्ट्र का, संपूर्ण भारतवर्ष का, प्रत्येक नागरिक का बोध हो रहा है। अर्थात अगर स्वच्छता में आपका छोटी सी छोटी भूमिका है, छोटी सी छोटी आपका योगदान है, तो आप खुद अपना ही योगदान, खुद को ही योगदान दे रहे हैं, खुद को बनाने में लगे हुए हैं, ठीक। तो आप ये ना सोचिए कि देश बनेगा, ये देश तो बनेगा ही बनेगा। आप खुद को अगर बनाना शुरू कर दीजिए, हम लोग बनाना शुरू कर दें, तो निश्चित तौर पे जो है हमारा देश आगे बढ़ेगा। उसी प्रकार जिस प्रकार से जो है हम आपको एक बताए ही थे, जैसे कि सकारात्मक चीज़ों किसी भी चीज़ में देखनी हो, जिस प्रकार एक ग्लास है, उसमें अगर एक कांच का ग्लास मान लीजिए, अगर उसमें आधा पानी भरा हुआ है और उस आधे पानी भरे में दो व्यक्ति ऐसे हैं, किस पहले व्यक्ति को उस आपको ग्लास में दिख रहा है और वे चीज़ें कुछ इस प्रकार से अभिव्यक्त कर रहा है, वो कुछ इस प्रकार से जो है बोल रहा है अपने बातों को, ठीक, कि यह देखिए यह गिलास तो खाली है, ठीक, यह गिलास जो है अभी खाली है। और दूसरा जो व्यक्ति है वह देख रहा है, वह गिलास को देख करके यह सोच रहा है कि यह जो खाली है इसको कैसे भरा जाए, यह जो खाली है इसको कैसे भरा जाए। तो सोचिए वहां पर उसको केवल खालीपन दिखाई दे रहा है, जबकि यह देख रहा है कि इस खाली जगह को भरने की कोशिश में है। तो यही है सकारात्मकता, ठीक। वहां पे वो खालीपन को देख रहा है, वहां पे कोई नई एहसास नहीं है, नई चीज उसको दिख नहीं रही है, लेकिन इन्हें तो दिख रही है। तो बस हम जो चीजें सामने देखते हैं उसमें कोई दिक्कतें तो होती नहीं है, दिक्कत हमारी सोच में है, जो हमें पहले आप अपने आंख के पीछे की तरफ से जिन चीजों से देखते हैं, जिन चीजों को समझते हैं, वहां पे जो हमारे नजरिया, जिसको नजरिया कहते हैं, वहां से दिक्कतें होती है, ठीक। अगर सकारात्मक सोच की देखें तो ये भी सकारात्मक सोच आएगी कहाँ से? अब ये सोचा जाए, सकारात्मक सोच की तो बात हो गई, सकारात्मक सोच आती कहाँ से है? तो सकारात्मक सोच आती है आत्मविश्वास से। आत्मविश्वास कहाँ से आता है? तो आप किसी भी काम में अपना हंड्रेड परसेंट दीजिएगा तो ऐसा हम में विश्वास है कि आप कभी भी बोर फील नहीं कीजिएगा, बोरियत महसूस नहीं कीजिएगा, उबाऊ फील नहीं कीजिएगा। आप अगर किसी भी काम में अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं, देखिए काम कीजिएगा, और काम जब कीजिएगा तो उन सारी चीज़ों को समझ के जब कीजिएगा तो निश्चित रूप से आपका इंटरेस्ट जगेगा, रुचि। अब जब रुचि जगेगा तो आप हंड्रेड परसेंट दीजिएगा, हंड्रेड परसेंट दीजिएगा, उसके पश्चात क्या होता है, आपका उत्साह बढ़ेगा। वहीं से उत्साह ही आपको कन्वर्ट होता है आत्मविश्वास में, और आत्मविश्वास वो चीज़ होती है जो आपको तब्दील हो जाती है किस चीज़ में, सकारात्मक सोच में, ठीक। और सकारात्मक सोच ही है जो आपको हर चीज़ इजी लगने लगता है, आसान सा लगने लगता है। बिल्कुल जटिल से जटिल काम जो कि दुनिया के नज़र में जटिल है, वे आपको जो है आसान से लगने लगते हैं। तो फ्रेंड्स हम यही कहेंगे कि आप लोग जो है सोच से, एक तरीके से सोच से अपंग ना होइए, सोच से आप लोग थोड़े सी भी आपको उसमें नीच, नीचापन मत लाइए, हमेशा उच्च सोचिए, हाई थिंकिंग रखिए, क्योंकि इस पे तो किसी का दबाव तो है नहीं, तो फिर हम सोचा छोट रखे क्यों? किसी का दबाव नहीं है तो फिर हम छोटा सोच रखे क्यों? इस पे तो मेरा पूरा अधिकार है और हम जहाँ तक इसको ले जाना चाहते हैं ले जा सकते हैं। आप खुद को, अपने आप को कम भी मत समझिए। आप जो भी हैं, आप शुरुआत भी किए हुए हैं, खुद को कम मत समझिए। आप अपने आप में सोचिए कि हम राजा हैं, तो क्या भले ही दुनिया कर रही हो कुछ भी हो, लेकिन आप अंदर से अगर आप खुद को राजा फील कर रहे हैं तो आपको दुनिया की जरूरत नहीं है कहने की, दुनिया को मानने की, ठीक। तो बस दुनिया, बस हम बोलें दुनिया तो है भौतिक चीज़ों के पीछे जो है ज़्यादा आपको जो चीज़ें उसको नज़र आती है, दुनिया उसी चीज़ पे विश्वास करती है जो चीज़ें नज़र आती हैं। लेकिन आत्मविश्वास, सकारात्मक, ये वो ऐसी चीज़ें हैं जो दुनिया के साधारण मनुष्य के जो है दुनिया में जो साधारण मनुष्य हैं उनको समझ में ये सारी चीज़ें नहीं आएंगी। और ये क्योंकि दिखने वाला नहीं है, सब जो है भावनात्मक है, ठीक। ये, यह जो है अनुभव किए जाने वाले शब्द हैं और अनुभव किए जाने वाले जो है ये तत्व हैं, ठीक। तो फ्रेंड्स इतना ही बोलना चाहूँगा। और कल जो है हम लोग पढ़ेंगे इंडियन ज्योग्राफी, भूगोल में जो है हम लोग पढ़ेंगे आपको बहुउद्देशीय परियोजना के बारे में। आप लोग तैयार रहिएगा और मूल कर्तव्य को आप लोग नोट कर लीजिएगा, आप प्लेलिस्ट में देखिएगा, आपको जरूर मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ठीक है, मिलते हैं कल, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।